तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे। तो फाइनली अब इंतजार खत्म हो गया और आज मैं gorakhpur metro पर लेटेस्ट और डिटेल्स वीडियो लेकर आ चुका हूं। वीडियो काफी मजेदार होने वाली है, तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में ए टू जेड जानकारी बताने वाला हूं और उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो देखने के बाद दूसरी कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, इसी प्रकार की फ्यूचर में भी लेटेस्ट अपडेट देखते रहने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब gorakhpur metro लाइन की शुरुआत से शहर के आर्थिक विकास को बढ़ावा मिलने की उम्मीद होने लगी है। आइए आपको gorakhpur metro की ताजा खबरों और gorakhpur metro project से रूबरू कराते हैं। gorakhpur metro परियोजना की देखरेख Uttar Pradesh metro rail corporation limited द्वारा की जा रही है। योजना के अनुसार दो मेट्रो लाइनों का निर्माण किया जाएगा और gorakhpur में कुल 27 मेट्रो स्टेशन होंगे, क्योंकि yogi आदित्यनाथ जी उत्तर प्रदेश सरकार ने 2017 में यूपीएमआरसीएल को परियोजना के समन्वयक के रूप में नियुक्त किया। यूपीएमआरसीएल को हितधारकों को एक साथ लाकर चरण एक शुरू करने का काम सौंपा गया था। Rail India technical and economic service ने एक परियोजना रिपोर्ट तैयार की, जिसे मार्च 2019 में निगम को प्रस्तुत किया गया था। इसे अक्टूबर 2020 में राज्य मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित किया गया था। सार्वजनिक निवेश बोर्ड ने नवंबर 2021 में परियोजना के पहले चरण को मंजूरी दी थी, मगर अब फिलहाल अभी gorakhpur में दो रूट पर मेट्रो चलाने जा रही हैं। gorakhpur metro route की दो लाइनें इस कुछ प्रकार होंगी, जिसमें से पहली लाइन श्यामनगर से सूबा बाजार तक होगा, तो वही दूसरी लाइन गुलरिहा से कचहरी चौराहा तक होगी। चलिए अब एक नजर डालते हैं इन लाइनों और इन दोनों रूटों पर पड़ने वाले स्टेशनों की डिटेल्स ध्यान देंगे। पहली लाइन श्यामनगर से सूबा बाजार तक चलेगी, जिसमें कुल 16 स्टेशन शामिल होंगे। इस मेट्रो लाइन की लंबाई 16.95 किलोमीटर है। यहाँ वे विभिन्न स्टेशन हैं जिन्हें यह मेट्रो लाइन कवर करेगी। श्यामनगर, बरगदवा, शास्त्री नगर, नथमलपुर, गोरखनाथ मंदिर, हजारीपुर, धर्मशाला। यह एक इंटरचेंज स्टेशन भी रहेगा। gorakhpur railway station, विश्वविद्यालय, मोहद्दीपुर, रामगढ़ झील, AIIMS, Malviya Nagar, MMM engineering college, Divya Nagar, Suba Bazar तक रहेगा। चलिए अब दूसरी लाइन की बात करते हैं, तो ये गुलरिहा से कचहरी चौराहा तक चलेगी, जिसमें कुल 11 स्टेशन शामिल होंगे। इस मेट्रो लाइन की लंबाई 10.46 किलोमीटर है। आइए उन विभिन्न स्टेशनों पर भी एक नजर डालें जिन्हें यह मेट्रो लाइन कवर करेगी।
Gulriha, BRD medical college, Mughla, Khanjanchi Bazar, Basharatpur, Ashoknagar, Vishnunagar, Asuran Chowk, Dharamshala. ये एक इंटरचेंज स्टेशन भी रहेगा। गोलघर, कचहरी चौराहा तक चलेगी। दो तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ आ गई होगी। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट में जरूर पूछें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह की एक और जानकारी के लिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार की अपडेट देखते रहने के लिए। तो चलिए, आप अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।